नमस्कार, सुलगता सवाल देख रहे हैं आप और मैं हूँ आपके साथ दिव्या सिंह। Lok Sabha चुनाव अपने अंतिम चरण में है और इस बीच देश भर में सियासी माहौल गरमाया हुआ है। देश की दो प्रमुख पार्टियाँ BJP और कांग्रेस ने जीत के लिए एड़ी चोटी का जोर लगा दिया है। लेकिन गौर करने वाली बात यह है कि इस बीच एक के बाद एक बड़े नेता लगातार पार्टियाँ बदल रहे हैं, जिससे पार्टी की परेशानी बढ़ रही है और इसका असर चुनाव के नतीजों में देखने को मिल सकता है। सबसे ज्यादा कांग्रेस के नेताओं ने पाला बदला है। किसी ने अंतरात्मा जागने का हवाला दिया तो किसी ने अपमानित महसूस होने के बाद पार्टी को अलविदा कहने की बात कह दी। जिसने भी पार्टी छोड़ा, कुछ देर बाद या कुछ दिन बाद अपनी चुप्पी जरूर तोड़ दी और पार्टी की करतूत और उसकी सच्चाई सबके सामने लाकर रख दी। चुनाव से पहले पाला बदलने वाले 10 नेताओं पर तमाम तरह के सवाल सुलग रहे हैं। चुनाव के बीच कांग्रेस में क्यों मचा बवाल? पार्टी छोड़कर क्यों भागे बड़े-बड़े नेता? नेताओं की पार्टी छोड़ने का क्या होगा असर? कैसे धीरे-धीरे खत्म होती जा रही कांग्रेस? इन सवालों ने सियासी पारा हाई कर दिया है और कांग्रेस की टेंशन बढ़ा दी है। कहते हैं कि यदि आप अपनी नाव, कश्ती, जहाज में पानी को घुसने नहीं देंगे तो डूबने के खतरे बहुत कम हो जाते हैं। क्या यही बात इंसान पर भी लागू नहीं होती है कि यदि वह अहंकार को दिमाग में घुसने नहीं देगा तो उसका नुकसान कम होगा? लेकिन कुछ लोगों को शायद ये बात समझ नहीं आती, तभी तो वो दूसरों से ज्यादा खुद का नुकसान कर बैठते हैं। ऐसी ही हालत है कांग्रेस पार्टी के बड़े नेताओं की, जिनके कंधे पर पूरी पार्टी की जिम्मेदारी सौंप दी गई है। और यही कारण है कि जिस चुनाव के समय में पार्टी के नेताओं को मिलकर साथ में काम करना चाहिए, वो इस समय में पार्टी का साथ छोड़कर भाग रहे हैं। तो चलिए ऐसे 10 नेताओं की चर्चा करते हैं जिनकी आत्मा ने बीच चुनाव में आवाज लगाई और उन्होंने पार्टी को छोड़ दिया। सबसे पहले बात राधिका खेड़ा की। चुनाव के बीच छत्तीसगढ़ कांग्रेस की नेता राधिका खेड़ा ने पार्टी की प्राथमिक सदस्यता से इस्तीफा दिया और BJP ज्वाइन कर लिया। उन्होंने कहा कि मैं लड़की हूं और लड़ सकती हूं और अब मैं वही कर रही हूं। राधिका खेड़ा ने अपने इस्तीफे में लिखा था कि हर हिंदू के लिए प्रभु श्री राम की जन्मस्थली पवित्रता के साथ बहुत मायने रखती है। रामलला के दर्शन मात्र से जहाँ हर हिंदू अपना जीवन सफल मानता है, वहीं कुछ लोग इसका विरोध कर रहे हैं। राधिका ने कहा कि मैंने जिस पार्टी को अपने 22 साल से ज्यादा दिए, जहाँ एनएसयूआई से लेकर एआईसीसी के मीडिया विभाग में पूरी ईमानदारी से काम किया, आज वहाँ ऐसे ही तीव्र विरोध का सामना मुझे करना पड़ रहा है।
क्योंकि मैं अयोध्या में रामलला के दर्शन करने से खुद को रोक नहीं पाई, मैं दर्शन करने चली गई। राधिका का दावा था कि उन्होंने छत्तीसगढ़ कांग्रेस की कम्युनिकेशन विंग के अध्यक्ष सुशील आनंद शुक्ला के गलत व्यवहार को लेकर सचिन पायलट से लेकर जयराम रमेश, भूपेश बघेल और पवन खेड़ा तक को जानकारी दी थी, लेकिन हर किसी ने मुझे चुप रहने को कहा और कोऑर्डिनेट नहीं करने के लिए फटकार भी लगा दी। वहीं कांग्रेस छोड़कर BJP का दामन थामने वाले नेताओं में एक नाम अरविंदर सिंह लवली का भी है। दिल्ली कांग्रेस के अध्यक्ष लवली ने 28 अप्रैल को पद से इस्तीफा दे दिया। इसके बाद वह 4 मई को BJP में शामिल हो गए। लवली के साथ ही कांग्रेस नेता राजकुमार चौहान, अमित मलिक, नसीब सिंह और नीरज बसोया ने भी BJP का दामन थाम लिया था। लवली ने BJP में शामिल होने के बाद कहा था कि आप जानते हैं कि मैंने किन परिस्थितियों में दिल्ली कांग्रेस अध्यक्ष पद से इस्तीफा दिया। हमारे समर्थकों ने हमसे कहा कि आपको घर पर बैठने की जरूरत नहीं है। मैंने अपने इस्तीफे के बाद घर पर रहने का फैसला किया था, लेकिन हमें दिल्ली और देश के लिए लड़ने के लिए कहा गया। और अब बात कांग्रेस के वरिष्ठ नेता और मुंबई कांग्रेस के अध्यक्ष रह चुके संजय निरुपम की। संजय ने 3 मई को शिवसेना यानी कि एकनाथ शिंदे गुट का दामन थाम लिया था। वह एकनाथ शिंदे की मौजूदगी में शिवसेना में शामिल हुए थे। निरुपम को पार्टी विरोधी गतिविधियों की वजह से अप्रैल महीने में कांग्रेस ने निकाल दिया था। इतना ही नहीं, पूर्व केंद्रीय मंत्री और कांग्रेसी नेता मिलिंद देवड़ा 14 जनवरी को शिवसेना में शामिल हो गए थे। वह महाराष्ट्र के मुख्यमंत्री एकनाथ शिंदे की मौजूदगी में पार्टी में शामिल हुए थे। मिलिंद देवड़ा ने शिवसेना में शामिल होने के बाद कहा था कि यह मेरे लिए बहुत भावुक दिन है। मैंने कभी नहीं सोचा था कि मैं एकनाथ शिंदे जी के नेतृत्व में पार्टी में शामिल होने के लिए कांग्रेस के साथ अपने 55 सालों के साथ को छोड़ दूंगा। बता दें कि कांग्रेस से इस्तीफा देने वालों की चुनाव के बीच में झड़ी लग गई है। कांग्रेस के राष्ट्रीय प्रवक्ता गौरव वल्लभ पार्टी से इस्तीफा देकर 4 अप्रैल को BJP में शामिल हो गए। उन्होंने अपने इस्तीफे में कहा था कि कांग्रेस आज जिस तरह से दिशाहीन होकर आगे बढ़ रही है, उससे मैं खुद को सहज महसूस नहीं कर पा रहा। मैं ना तो सनातन विरोधी नारे लगा सकता हूं और ना ही सुबह शाम देश के वेल्थ क्रिएटर्स को गाली दे सकता हूं। इसलिए मैं कांग्रेस पार्टी के सभी पदों और प्राथमिक सदस्यता से इस्तीफा दे रहा हूं। गौर करने वाली बात यह है कि चुनाव के बीच सिर्फ कांग्रेस ही नहीं बल्कि aam admi party के नेता भी पार्टी का साथ छोड़कर जा रहे हैं। दिल्ली सरकार में मंत्री रहे नेता राजकुमार आनंद बहुजन समाज पार्टी में शामिल हो गए। उन्होंने बसपा ज्वाइन करने के बाद कहा कि वह अपनी पार्टी में वापस आ गए। वहीं कांग्रेस नेता रोहन गुप्ता ने पार्टी का टिकट ठुकराकर BJP ज्वाइन कर ली थी। उन्होंने कांग्रेस पर अपमानित करने का आरोप लगाया था। BJP की सदस्यता लेने के बाद रोहन ने कहा था कि मैंने अपने आत्मसम्मान के लिए कांग्रेस का साथ छोड़ा, वहां मुझे हर रोज अपमानित किया जाता था। खुद को बेदाग बताते हुए रोहन गुप्ता ने कहा कि मैंने कई बार खुद BJP की वॉशिंग मशीन पर सवाल उठाए हैं। मेरी शर्ट बिल्कुल बेदाग है। सनातन को गाली देने वालों के साथ काम नहीं किया जा सकता। जिनके नाम में राम है वह हर रोज राम के और सनातन के खिलाफ बोलने वालों के पक्ष में बोलने के लिए कहते हैं। इतना ही नहीं, पाला बदलने वाले नेताओं की लिस्ट में एक और नाम अक्षय कांति बम का है।
मध्य प्रदेश की इंदौर Lok Sabha सीट से कांग्रेस पार्टी के उम्मीदवार अक्षय कांति बम ने पहले तो अपना नामांकन वापस ले लिया, इसके बाद उन्होंने कांग्रेस छोड़कर BJP का दामन थाम लिया। अक्षय कांति बम ने दावा किया था कि चुनावी प्रचार के लिए कांग्रेस संगठन की ओर से सहयोग न मिलने के कारण उन्हें चुनाव की दौड़ से बाहर होना पड़ा। और अब बात गुजरात कांग्रेस के नेता अर्जुन मोढवाडिया की। मोढवाडिया 5 मई को BJP में शामिल हो गए थे। पोरबंदर से विधायक मोढवाडिया ने गुजरात विधानसभा अध्यक्ष शंकर चौधरी को अपना इस्तीफा सौंपा था और इस्तीफा सौंपने के बाद कांग्रेस पर निशाना भी साधा था और कहा था कि आज मैंने गुजरात कांग्रेस के हर पदों से इस्तीफा दे दिया। मैं छात्र नेता से लेकर मौजूदा समय तक कांग्रेस से जुड़ा था। ब्लॉक कांग्रेस से राजनीति शुरू करके विधानसभा और विरोध पक्ष के नेता के साथ प्रदेश का अध्यक्ष भी बना। मैंने खून पसीना देकर पार्टी को मजबूत करने की कोशिश की, लेकिन जिस कल्पना से मैंने कांग्रेस ज्वाइन की थी, बीते कुछ सालों से मुझे पार्टी में वो देखने को नहीं मिल रही थी। वहीं महाराष्ट्र कांग्रेस के बड़े नेता और पूर्व मुख्यमंत्री अशोक चव्हाण ने 12 फरवरी को पार्टी से इस्तीफा दे दिया था। उन्होंने प्रदेश कांग्रेस अध्यक्ष नाना पटोले को पत्र भेजकर कांग्रेस की प्राथमिक सदस्यता से इस्तीफा देने का ऐलान किया था। वह कांग्रेस छोड़ने के अगले ही दिन 13 फरवरी को BJP में शामिल हो गए थे। चौहान ने बाद में कहा था कि महाराष्ट्र कांग्रेस के नेताओं में निर्णय लेने की क्षमता नहीं है। उन्होंने कहा कि मूल रूप से महाराष्ट्र कांग्रेस में कूटनीति की कमी है, उनके पास कोई व्यवसायिक कौशल नहीं है, वे इतने ट्रेंड नहीं है कि अपने वर्ग में अधिकतम स्थान प्राप्त कर सके। ये सब सिर्फ मीटिंग्स में बैठने और बातचीत करने, फाइव स्टार होटलों में जाने और खाना खाने का नतीजा है। दरअसल महाराष्ट्र कांग्रेस के नेताओं को सीट बंटवारे में कोई दिलचस्पी नहीं है, यही कारण है कि असफलता उनके हाथ लगी है। तो जिस तरह से चुनाव के बीच पार्टी के बड़े नेताओं ने पार्टी पर कई आरोप लगाए और पार्टी को छोड़ दिया, उसके बाद कहा जा रहा है कि इसका असर चुनाव के नतीजों में देखने को मिलेगा। वहीं अच्छे और बड़े नेताओं के साथ छोड़ने के बाद कांग्रेस पार्टी अब धीरे-धीरे खत्म होती नजर आ रही है। यही कारण है कि rahul Gandhi और soniya Gandhi टेंशन में है और उनकी लापरवाही उन पर ही भारी पड़ती नजर आ रही है। बता दें कि Lok Sabha चुनाव 2024 अब अपने अंतिम चरण में है। 25 मई को छठे और 1 जून को सातवें चरण के लिए वोट डाले जाएंगे। 4 जून को साफ हो जाएगा कि किसे गद्दी मिल रही है, कौन सत्ता से दूर हो रहा है। हर दल सत्ता पर काबिज होने के लिए अपनी पूरी ताकत झोंके हुए है। हर कोई दावा कर रहा है कि वो जीत रहे हैं, सामने वाला हार रहा है। नेता भले ही कितने दावे करें, लेकिन जनता के जहन में सवाल घूम रहा है कि इस बार सत्ता का ताज किसके सर सजेगा। सो लगता सवाल में आज के लिए इतना ही। किसी और मुद्दे के साथ फिर से पेश होंगे, तब तक के लिए आप देखते रहिए capital TV. नमस्कार।